रामनगरी अयोध्या जहां प्राण प्रतिष्ठा जैसे महाउस्व के बाद एक और भवे जूलोसव का आयोजन किया जा रहा है जो निस अगस तक जारी रहेगा इस अफसर पर रामलला सदन में भगवान रामलला के लिए एक विशेश जूला तयार किया गया है जिसे ब्रंदावन के दस कलाकारों ने एक साल की मेहनस से बनाया है इस जूले की लागत करीब 2 करोड रुपे है जिसमें 140 किलो चांदी और 700 ग्राम सोने का उप्योग किया गय बता दें कि ये जूला 10 फीट उंचा और 8 फीट चौड़ा और 4 फीट गहरा है जिसे देवी देताओं की आकरतियों और सोने के नकाशी के साथ सजाया गया है कर दोक्ते हमें बताबना स्वारो प्रह धिसमें? बता दें कि आज भगवान श्री राम लला और उनके तीनों भाईयों को इस जूले पर विराजित किया गया साथी गुजरात में तयार किये गए विशेश सोने चांदी और हीरे से बने मुकुट को भी पहनाया गया जिसका डिजाइन दक्षन भारतिय परंपरा पर आधारित है ये दक्षन भारत की परंपरा के साथ-साथ नारत पांच रात त्रागम की विधी से बगवान की समाराधना और उत्सो सारे तारिक्रम संपर्न हो रहे बगवान स्री सीता राम चंद्र जी और लक्षमण जी दरसल अयोध्या में इस जूलन उस्सव में शामिल होने के लिए अमेरिका समेत कई देशों से भक्त पहुंचे हैं और रामनगरी के 50 से अधिक प्रमुक आचारे भी इस आयोजन में शामिल हुए बता दें कि धानमे करुष्ठान के बाद भगवान श्री राम, माता जानकी और उनके भाईयों लक्षमन, भरत और शत्रुगन को जूला जुलाया गया इस दोरान भजन गायन कर भगवान को विशेश माला पहनाई गई जानकारी के अनुसार बता दें कि अयोध्या के लगभग 1000 मंदिरों में इस जूलन उस्सव का आयोजन हो रहा है और रामलला सदन में भव्य समारों हो रहे हैं ये सदन राम मंदिर से थोड़ी ही दोरी परिस्थित है और करीब 300 साल पुराना माना जाता है मानता के अनुसार त्रेता युग में इस इस्थान पर भगवान श्री राम और उनके भाईयों के संसकार किये गए थे पंजाब के स्री टीवी के लिए आयोध्या से संजीवाजात की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद